हर रोज़ खाना बनाते वक्त हमें यही सोचना पड़ता है कि आज ऐसा क्या स्पेशल बनाए जो सबको बहुत पसंद आए और मेहनत भी कम हो। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मसाला पराठा। आज के इस पराठे को मैं 3 अलग अलग तरीके से बताऊंगी, तो जो भी रेसिपी आपको पसंद आए आप उस तरीके से इसे बनाएं। तो चलिए आज के मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी मसाला पराठा की रेसिपी को शुरू करते हैं। मसाला पराठा बनाने के लिए एक बर्तन में हम 1.5 कप आटा ले लेंगे। फिर हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और 1 छोटा चम्मच तेल डाल दें। तो मैंने यहाँ पे 1/3 छोटा चम्मच नमक यूज़ किया है। मिला दे तेल और नमक को आटे में अच्छे से। आप चाहिए तो इसमें आटा मैदा मिला के भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें पानी डाल के इसका एक डो बना लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके आप इसमें पानी मिलाएं, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालें। तो ये हमारा डो जो है वो बन के तैयार है। पानी को हटा देती हूँ और अब हम इस डो को 10 minutes के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इसके पराठे बनाएंगे। तो इसे आप ऐसे कवर कर दें, इससे पराठे और अच्छे बनेंगे। अब हम मसाला बना लेते हैं। तो मसाला बनाने के लिए 1 छोटा चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर ले लेंगे। 1 छोटा चम्मच हम Garam masala powder यूज़ करेंगे। 1 छोटा चम्मच हम चाट मसाला पाउडर, या फिर अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप आमचूर का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। तो चाट मसाला पाउडर डाला मैंने। फिर हम इसमें डालेंगे 1 छोटा चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर। इसकी जगह आप नॉर्मल जीरा पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। लास्ट में हम इसमें आधी छोटी चम्मच ये Sambar masala powder डाल देंगे। ये ऑप्शनल है लेकिन इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो अगर आपके पास है तो आप इसे ज़रूर यूज़ करें। नमक डाल दें मसाले में ही। तो आधी छोटी चम्मच यहाँ पे नमक डाल देती हूँ मैं। ध्यान रहे कि चाट मसाला में नमक रहता है तो नमक का इस्तेमाल कम करें। मसालों को अच्छे से मिला दें। तो ये हमारा मसाला पराठा का जो मसाला है वो बनके तैयार है। अब हम चलते हैं पराठा बनाने के प्रोसेस में। तो 10 minutes बाद यहाँ पे ये डो को हम वापस एक बार ऐसे गूंद लेंगे ताकि ये थोड़ा स्मूथ हो जाए और इसके बाद हम इसकी लोई बना लेंगे। तो जितना बड़ा आपको पराठा चाहिए ना उसके हिसाब से आप लोई बना लें। मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ के डो बॉल बना रही हूँ और एक साथ सारे डो बॉल आप बना के रख लें। उसके बाद पराठा रोल करें तो आपको आसानी होगी। तो अब हम चलते हैं पराठा बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे ये सूखा आटा रखा है मैंने, घी रखा है, ये जो मसाला हमने बनाया वो रखा है। यहाँ पे मैंने थोड़े सफ़ेद तिल लिए हैं, ये ऑप्शनल है। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी कसूरी मेथी ली है। मैं यहाँ पे 3 तरह के पराठे बताऊंगी, तो अलग अलग वेरिएशन के लिए मैंने ये यूज़ किया है। तब हम चलते हैं पराठा बनाने के प्रोसेस में। तो सबसे पहले एक लोई लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा ऐसे लगा के जैसे रोटी या चपाती रोल करते हैं वैसे हम इसे रोल कर लेंगे। इसे हम थोड़ा सा बड़ा रोल करेंगे। अब हम इसके ऊपर तेल या घी लगा देंगे, जो भी आपको पसंद है। तो अगर आपको घी पसंद है तो घी लगाएं, नहीं तो तेल लगा लें। मैं यहाँ पे घी इस्तेमाल कर रही हूँ और घी को अच्छे से इसके ऊपर लगा दें। इसके ऊपर हमने जो मसाला बनाया ना वो स्प्रिंकल कर देंगे। तो यहाँ पे हल्के हाथों सारे मसाले को अच्छी तरह पूरे पराठे के ऊपर स्प्रिंकल कर दें। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं या फिर मसाला कम खाना पसंद करते हैं तो थोड़ा ही मसाला स्प्रिंकल करें। इसके ऊपर हम ये कसूरी मेथी ऐसे स्प्रिंकल कर देंगे। कसूरी मेथी से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके बाद हम इसे फोल्ड करेंगे। तो फोल्ड करने के लिए थोड़ा सा इसे आगे ले जाए, फिर पीछे लाके ऐसे रख दें। जैसे पेपर का पंखा बनाते हैं ना वैसे ही हमें इसे प्लेट कर लेना है। ये देखिए, एक बार आगे ले जाए और फिर उतना ही स्पेस में पीछे रख दें।
तो हम ये लच्छा पराठा स्टाइल में बना रहे हैं, आप चाहिए तो इसे तिकोना पराठा भी बना सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे फोल्ड कर देंगे। तो यहाँ पे चाहिए तो थोड़ा सा घी या तेल लगा दें और इसके बाद ऐसे एक एंड को, एक छोर को ऐसे पकड़े रहें और उंगली रखें और दूसरे साइड से ऐसे ले जाके सेंटर में एंड पार्ट को ऐसे सील कर दें। ये देखिए, फिर चपटा कर दें इसे। पहले इसे हाथों से अच्छी तरह चपटा कर ले, उसके बाद सूखा आटा लगा के उसके बाद रोल करें। तो यहाँ पे वापस थोड़ा सा सूखा आटा मैं डाल देती हूँ और इसके बाद नॉर्मली जैसे रोटी या पराठा बेलते हैं वैसे ही हम इसे रोल कर लेंगे। रोल करते वक्त हाथों को हल्का रखें ताकि ये जो शेप है वो ख़राब नहीं हो। तो ये हमारा एक पराठा जो है वो बनके तैयार है। इसे मैं इस प्लेट में रख देती हूँ और इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा स्प्रिंकल कर देती हूँ ताकि जो मैं दूसरा पराठा रखूँ तो वो चिपके नहीं। अब सेम प्रोसेस से जो दूसरा सफ़ेद तिल वाला है ना वो पराठा मैं आपको दिखाती हूँ। तो इसे भी हम सेम प्रोसेस से ऐसे रोल कर लेंगे और इसके बाद घी या तेल जो आपको पसंद है वो लगा दें। फिर इसके ऊपर ये मसाला स्प्रिंकल कर देंगे और इस बार कसूरी मेथी की जगह हम ये सफ़ेद तिल लगाएंगे। सफ़ेद तिल से पराठा बहुत टेस्टी लगता है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और इसके बाद जैसे हमने पहले वाले पराठे को फोल्ड किया था वैसे ही इसे फोल्ड कर लेंगे। एंड को ऐसे एक हाथ से पकड़ के रखें और दूसरे एंड को ऐसे ले जाके सेंटर में ऐसे प्रेस कर दें। फिर इसे ऐसे चपटा कर दें और इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा के हम इसे रोल कर लेंगे। तो है ना ये पराठा बनाना आसान। तो इस पराठे के साथ आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, खुद ही इतना चटपटा तीखा पराठा है कि ये ऐसे ही अच्छा लगता है। तो ये हमारा दूसरा पराठा भी रेडी हो चुका है। और तीसरा वाला जो वेरिएशन है वो मैं धनिया पत्ता के साथ दिखाती हूँ, क्योंकि बहुत लोग कसूरी मेथी पसंद नहीं करते, किसी के पास तेल नहीं होता। तो अगर आपके पास नॉर्मल ऐसे धनिया पत्ता है तो उसके साथ बनाएं, नहीं तो सिर्फ मसाला स्प्रिंकल करके आप इसे नॉर्मल बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये मैं घी लगा देती हूँ, वापस ये मसाला जो है वो स्प्रिंकल कर दें और फिर इसके ऊपर बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दें। धनिया पत्ता से दिखने में अच्छा लगता है और टेस्ट भी अच्छा लगता है। आप इसमें पुदीना पत्ता का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा लगता है। और अगर आपको थोड़ा सा साउथ इंडियन फ्लेवर चाहिए तो इसमें बारीक कटा हुआ करी पत्ता डाल दें, तो सांभर और करी पत्ता के कॉम्बिनेशन से ये पराठा और भी अच्छा लगेगा। तो ये हमारा तीसरा पराठा जो है वो फोल्ड कर लिया मैंने। थोड़ा सा इसके ऊपर सूखा आटा लगा देंगे और उसके बाद इसे रोल कर लें। तो है ना इसे बनाना आसान। तो जब भी आपको कुछ स्पेशल खाने का मन हो और ज़्यादा मेहनत करने की इच्छा नहीं हो तो फटाफट आप सिर्फ ये पराठा बनाएं। मैंने बताया ना इसके साथ कोई भी सब्जी वगैरह की ज़रूरत ही नहीं है, आप इस पराठे को ऐसे ही खाइए, ये बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे मैंने तीनों पराठा को रोल कर लिया है। अब हम चलते हैं इसे पकाने के प्रोसेस में। तो गैस ऑन करके मैंने एक तवा मीडियम फ्लेम पे गर्म किया है। तवा को अच्छे से गर्म हो जाने दें, उसके बाद ये पराठा इसके ऊपर डाल दें। 4-5 सेकंड के बाद हम इसे पलट देंगे और इसके एक साइड ऐसे घी या तेल जो आपको पसंद है वो लगा दें। फिर हम इसे वापस ऐसे पलट देंगे और दूसरे साइड भी तेल या घी लगा देंगे। तो इस पराठे में आप जितना ज़्यादा तेल या घी लगाएंगे पराठे की जो लेयर है वो उतने अच्छे से निकल के दिखेगी। तो यहाँ पे इसे मीडियम फ्लेम पे तब तक सेकें जब तक ये दोनों तरफ से अच्छे से ब्राउन नहीं हो जाए। तो ये हमारा पराठा जो है वो बनके तैयार है। ये देखिए जैसे जैसे ये पक रहा है ना इसकी लेयर्स जो है वो अलग अलग दिखने लगेगी।
तो ये हमारा तिल वाला जो पराठा है वो बनके तैयार हो गया है। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ, ये देखिए। तो अब हम सेम प्रोसेस से बाकी के पराठे को सेक लेंगे। तो दूसरा वाला जो पराठा है ना वो मैं धनिया पत्ता वाला डाल देती हूँ, क्योंकि ये दिखने में थोड़ा ज़्यादा कलरफुल दिखता है। और इसे भी सेम प्रोसेस से हम पका लेंगे। और ये हमारा दूसरा पराठा भी बनके तैयार है, ये देख सकते हैं आप, है ना मज़ेदार। तो इसे भी मैं निकाल लेती हूँ और हमारा जो लास्ट पराठा बचा है उसे मैं सेम प्रोसेस से पका लूँगी। तो हमने यहाँ पे तिल वाला पराठा बना लिया, धनिया पत्ता वाला बना लिया और लास्ट में ये मेथी वाला। तो सेम प्रोसेस से ये तीनों पराठे को मैंने सेक लिया है। ये आप देख सकते हैं एकदम लच्छेदार परफेक्ट दिख रहा है ना, और खाने में तो बहुत ही अमेजिंग है। तो आप चाहिए तो इस पराठे को ऐसे ही खाएं, या फिर अगर आपको थोड़ा सा टेस्ट और इन्हेंस करना है तो इसके साथ आप थोड़ा सा रायता या फिर कोई भी अचार आप इसके साथ सर्व कर सकते हैं। तो ये हमारा मसाला पराठा बनके तैयार है। आप इस पराठे की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये पराठा आपको बहुत पसंद आएगा। और यहाँ पे ये देखिए कितनी सारी परतें दिख रही है इसमें। तो अगर आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।